साथियों आज भारत नई रिती और नई नीती पर चल रहा है उरी हमले के बाद भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक करके आतं के आकाओं को पहली बार उस बासा में समझाया जो बाशा वो समझते हैं आप मुझे पताईए मैंने सही किया कि नहीं किया ये काम मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए क्या सरकारे सोती रहे वो आपको मंझूर है चोकीदार सो जाई आपको मंझूर होगा आपको जागने वाला चोकीदार चाहिए कि नहीं चाहिए देश को जिताने वाला चोकीदार चाहिए कि नहीं चाहिए भाईयों बेनों पूरी के बात सबूत मांग रहे थे सबूत अभी पुलवामा हमला हुआ तो भारत के वीरों ने जो काम किया ऐसा काम दसकों तक कभी नहीं हुआ हमारे वीरों ने आतंकियों को उनके घर में गुश करके मारा है आतंकियों को उनके सरपरस्तों को भारत से इस तरह के जवाब की उम्मिद नहीं थी कि वे सोच रहे थे कि मोदी ने पहली बार सर्जिकल स्टाइक की तो दिसी बार यह सही कुछ करेंगे और इसलिए उन्होंने क्या किया सीमा पर बड़ा तैनाती कर दी टैंक लाकर कर पता नहीं क्या क्या रख दिया उन्होंने यहां सारी सजावट कर दी हम उपर से चले गए और मजा देखिए हम तो यह साप करकर के चुप थे रात के साड़ा तिन बज़ गए थे देश को क्यों जगाना भाई लेकिन यह ऐसी यह घटना इतनी बड़ी थी घटना इतनी बड़ी थी कि रात को साड़े तीन बज़े पाकिस्तान की निंद खतम हो गई हम तो चूप थे हम सोच रहे थे क्या होता है देखते हैं पाकिस्तान ऐसा घबड़ा गया था कि पांच बज़े उसने ट्वीट करकर के रोना शुरू कर दिया मोधी ने मारा मोधी ने मारा मोधी ने मारा कि दुनिया को उनकी हालत बिगडिये समाच और हमने नहीं दिये पाकिस्तान ने दिये थे जब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था देश को खबर पहले हमने की थी इस बार हम देखते हैं नए तरीके से आगे बढ़ेंगे और वही रोने नकरें और वो तो यही सोच रहे थे कि भारत पर घाव किये जाओ हमले किये जाओ प्रोक्सी वर किये जाओ भारत तो कुछ नहीं करेगा वहाथ पर हाथ जोड़कर करके बैठा रहेगा देश के दुश्मनों में भारत के प्रतिये जो सोच बरी है तो उसका मूल कि 2004 के पहले जो सरकारे थी रिमोट कंट्रोल वाली उनका रवया ऐसा था इसके कारण इनको यादत हो गई था कि साथियों भारत कभी नहीं भूल सकता कि 26 ग्यारा को 26 ग्यारा 2008 को मुंबेबे पाकिस्तान से आये आतंकियों ने आतंकी हमला किया था क्या भूल सकते हैं क्या उस समय कुछ करने की जरोथिक नहीं थी दुनिया हमारे साथ खड़ी हो जाती कि नहीं हो जाती लेकिन इसके के लिए दम चाहिए दोस्तों कि अ कि अ कि सारे सबूत कि पाकिस्तान में बैठे आतंके आतंक का आतंकियों के पुरूप मिल रहे थे सारे पुरूप उनको गुनेगार सिद्ध करे थे लेकिन भारत ने क्या किया पाकिस्तान को कैसे जवाब दिया खबरे तो ये भी है उस समय भी हमारी सेना हमारी बायू सेना हमारी नव सेना बदला लेने के तयार थी सेना का खुन गरम हो रहा था दिल्ली ठंडे बिस्तर में पड़ा था लेकिन हमारे सुरक्षाबलों को इजाज़त नहीं दी गई उनके हाथ पैर बांद कर रखा गया क्या हाथ पर बांद करके आतंग का मुकाबला हो सकता है क्या सेना के जवानों के बेडिया पहन करके हम कहोगे मारो ये चल सकता है क्या क्या ऐसे देश की सुरक्षा होती है क्या क्या देश के दुश्पन के साथ ऐसी नर्मी बरत दिखनी चाहिए क्या साथ योई यही वज़ा थी कि मुंबई हमले के बाल भी देश में लगातार आतंग के हमले होते रहे याद करिए साल 2010 में फूरे में एक बेकरी में बंदमाका हुआ उसी साल 12 नसी में दसास में एक घाट पर बंदमाका हुआ याद करिए साल 2011 में मुंबई में फिर आतंग की हमला हुआ आपेरा हाउस, जावरी बजार, जादर में बंपटे फिर उsी साल 2011 में दिल्ली हाई कोट के सामने भी बंपटा इसी तरह साल 2013 में हाइदराबाद के भीड़ बारे बजार में बंदमाका हुआ एक के बाद एक मम जबा के हो रहे थे सैंकडों बेस के सुर लोग मारे जा रहे थे सैंकडों गायल हो रहे थे इन हम लोग के तार भी हर बार सीमा पार जुड़े हुए थे लेकिन पहले की सरकार ने क्या किया उन लोगों ने अपनी नीती नहीं बढ़ लिए सिर्फ ग्रह मंत्री बढ़ ले हैं अम नीती बदलनी चाहिए कि ग्रह मंत्री बदलना चाहिए साथ योप अगर पहले की सरकार में दमखम दिखाया होता तो आतंकियों को उसी भासे में जिवाब दिया होता जो बासा वो समझते हैं तो आज आज आतंक इतना बड़ा जो नासूर बन गया है वो नहीं बन पाता सितंबर 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक और इस साल फरवरी में ऐस्ट्राइक के बाद आतंके आँकाओं को समझ आ गया है कि ये पुराने वाला भारत नहीं है भारत की कारवाई के बाद अब वो बुरी तरह बोगलाये हुए है कि देश के सुरक्षावाल हमारे वीर जमान अपना काम कर रहे हैं लेकिन इस देश के अनागरिक के तौड़ पर हमें भी सतर्क रहना अपना दाहित्वन निभाना है हर उस तांकत को जबाब देना है जो देश के टुकडे टुकडे करने का सपना देख रहा है जो बारत में हमले की साजिस रत रहे हैं हमें उन लोगों पर भी अपनी द्रश्टी रखनी है जो इस समय भाईयों भहनों एक बात की और भी देश के नागरिकों को ध्यान देना होगा आज हमारे देश के भीतर अपने आपको बड़े नेता मानने वाले लोग सत्ता के सिहासन पर बुद्कान में बैठे वी ये लोग जो भाषा बोल रहे हैं उस भाषा से दुश्मनों को ताकत मिल रही है दुश्मनों को ताकत मिल रही है यह लोग यहां विवादित बयान दे रहे हैं सवाल भारत के वीरों के पराकम पर उठा रहे हैं और उनके निवेदन सुनकर के तालिया पाकिस्तान में बज़ रही है ऐसे लोगों को देश की जनताने सही रास्ते पर लाना चाहिए यह यह सही रास्ते पर लाने का काम आप करोगे नहीं करोगे